Good morning guys. Article 305 हम part 13 trade commerce and intercourse within the territory of India पढ़ रहे हैं। क्या है ये article? Saving of existing laws, okay ji, and laws providing for state monopolies. State monopolies क्या होती है कि भाई वो काम जो सिर्फ ओनली स्टेट ही कर सकता है, स्टेट गवर्नमेंट ही कर सकती है, उसी को पावर है, उसी के पास सारी अथॉरिटी है, वही बोलेगी वैसे ही होगा, ठीक है। और ये जो सेविंग ऑफ एग्जिस्टिंग लॉ क्या है, जो पुराने लॉ हैं जो भाई उनको सेव किया जा सकता है। अगर कोई लॉ पहले से ही है कि सिर्फ गवर्नमेंट कर सकती है ये काम, सबको फ्री नहीं है बिजनेस करने के लिए या जो माइनिंग वगैरह वो करने के लिए, इस तरह का कुछ है, ऐसे लॉ को भी सेव किया जाता है for public interest. Public interest किसका? गवर्नमेंट का इंटरेस्ट। अब माइनिंग की बात आई है स्टेट मोनोपोलीज में, तो इसमें माइनिंग कैसे भाई, हर कोई माइनिंग थोड़ी नहीं कर सकता है कि आप अपने घर में माइनिंग करना स्टार्ट कर देंगे। भाई अगर माइनिंग का ठीक है, लेकिन सबको राइट नहीं है, सब नहीं कर सकते, उसके लिए प्रॉपर लाइसेंस चाहिए, लीज चाहिए, और जो कि गवर्नमेंट ही देती है, और वो सबको थोड़ी देगी भाई, वो अपनी कंडीशंस पूरी करके उसके बाद ही प्रोवाइड करती है, तो उसको बोलते हैं स्टेट मोनोपोलीज। अब क्या है इस आर्टिकल में देखो, नथिंग इन आर्टिकल 301 हमने पढ़ा फ्री ट्रेड का, 303 पढ़ा, रिस्ट्रिक्शन इंपोज कर सकते हैं कुछ एक्सट्रीम सिचुएशंस में भी। Shall affect the provisions of any existing law except in so far as the president may by order otherwise direct, and nothing in article 301 shall affect the operation of any law made before the commencement of this Constitution, Fourth Amendment Act 1955, insofar as it relates to or prevent Parliament or the legislature of a state from making any law relating to any such matter as is referred to in sub-clause 2nd of, uh, clause 6 of Article 19. देखो भाई लोग, हमने आर्टिकल 301 पढ़ा, उसमें बोल रहा है कि बिल्कुल फ्री है ट्रेड, है ना। उसके बाद हमने पढ़ा कि थोड़े आर्टिकल 302 पढ़ा, 303 पढ़ा, उसमें पढ़ा कि भाई रिस्ट्रिक्शन इंपोज कर सकते हैं पार्लियामेंट भी और स्टेट लेजिस्लेचर भी, स्टेट टू स्टेट या इंटर स्टेट के बीच में, ठीक है, इंटर स्टेट में। अब इसमें क्या बोल रहा है कि अगर कोई पहले से ही ऐसा लॉ है कि स्टेट मोनोपोली है, स्टेट मोनोपोली मैंने आपको बता दिया ऊपर क्या मतलब होता है, तो ये स्टेट मोनोपोली को हटाने के लिए कौन ऑर्डर कर सकते हैं, तो ओनली प्रेसिडेंट साहब। और तब तक जब तक ऑर्डर नहीं करेंगे स्टेट मोनोपोली चलेगा, अगर वो पब्लिक इंटरेस्ट के हिसाब से है तो। ये बात बोल रहा है हमारा ये क्लोज।
भाई सिंपल सी चीज़ है, अगर कोई पहले से लॉ चला रहा है स्टेट मोनोपोली के लिए, हाँ ठीक है, और उसको कौन हटा सकता है, ऑर्डर पे कौन हटा सकता है, ओनली प्रेसिडेंट। और जब तक वो नहीं हटाएँगे तब तक स्टेट मोनोपोली चलेगा। और वो लेकिन वो किसके इंटरेस्ट में हो, पब्लिक इंटरेस्ट के हिसाब से हो तो। अब पब्लिक इंटरेस्ट के हिसाब से मतलब गवर्नमेंट के इंटरेस्ट के हिसाब से होता है। उसके बाद ये है फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1955। ये क्या है, ये भैया फ्री ट्रेड के बारे में है कि पूरे इंडिया में कोई भी पर्सन कहीं भी जाके बिजनेस कर सकते हैं, उसका फंडामेंटल राइट है ये। लेकिन ये दोनों ही स्टेट मोनोपोली हैं। ऊपर मैंने आपको स्टेट मोनोपोली का थोड़ा बताया कि माइनिंग वगैरह हो गया, यहाँ पे मैंने आपको बताया कि भाई, अ, कोई भी पर्सन जाके बिजनेस कर सकता है, उसका फंडामेंटल राइट है, ट्रेड कर सकता है। लेकिन इन दोनों में अगर स्टेट मोनोपोली है, स्टेट मोनोपोली समझ गए आप क्या है, भी कोई भी चीज़ के लिए, माइनिंग के लिए, अ, पढ़ा हमने भाई, ठीक है, स्पेक्ट्रम लाइसेंस के लिए थोड़ा सा होता है ये, कोई बिजनेस हर मतलब बिजनेस करने के लिए एक लाइसेंस प्रोवाइड किया जाता है कि भाई आप इस बिजनेस के लिए ये लाइसेंस आपको लेना पड़ेगा। तो इसके बारे में कोर्ट जाने की पावर नहीं है। अगर भाई इसके लिए आप कोर्ट चले जाओ कि भाई स्टेट में हमें ये, अ, मोनोपोली चल रही है भाई, इसके हिसाब से लाइसेंस नहीं मिल रहा, आप कोर्ट नहीं जा सकते। भाई माइनिंग करने का पावर, अ, जो भी पावर है, जो भी अथॉरिटी है वो गवर्नमेंट के पास है, वो लाइसेंस प्रोवाइड करेगी आपकी कंडीशंस वगैरह देख के, आप एरिया देख के, वो अलग चीज़ें, मैं उसके ऊपर बात नहीं करूँगा। लेकिन वो सारा राइट, अ, गवर्नमेंट के पास है, स्टेट मोनोपोली है भाई। ऐसा नहीं है आप कोर्ट में जाके खड़े हो जाओगे कि भाई ऐसे ऐसे, नहीं नहीं नहीं, ऐसे नहीं कर सकते कि भाई इसके बारे में कोर्ट में जाके खड़े हो जाओ कि भाई स्टेट ऐसा है हमें लाइसेंस नहीं दे रहा, नहीं नहीं नहीं, कि सिटीज़न को कोई पावर नहीं है कोर्ट में जाने की अगर उनको इस तरह के प्रोजेक्ट के लिए लाइसेंस नहीं मिल रहा है, ठीक है। ये अगर, अ, स्टेट, अ, में मतलब स्टेट मोनोपोली अगर पब्लिक इंटरेस्ट के लिए है तो है ही, उसमें आप कोर्ट में जाके खड़ी नहीं हो सकते, ये बात बोल रहा हमारा यहाँ पे। और आर्टिकल ये मैंने आपको ये तो बता ही दिया, फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट क्या है, फ्री ट्रेड को लेके ये। तो यही था हमारा एक बेसिक सा, अ, जो ये आर्टिकल 305 है, इसका एक मैंने आपको ओवरव्यू दे दिया है कि इसमें क्या बताया गया। तो यही था आर्टिकल हमारा 305। Thank you for watching this video. Video आपको ठीक लगी तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब करना।